अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel forces dream. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज की मेरी वीडियो AFNS interview preparation से रिलेटेड है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि आपको मेरे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मौसूल हो सके। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है AFNS interview preparation से रिलेटेड, उसमें मैं AFNS interview की प्रिपरेशन करवाऊंगी और उससे रिलेटेड डाटा सेंड करती रहूँगी इंशाल्लाह। सो, ये सिर्फ गर्ल्स के लिए है, ठीक है। सो बॉयज़ ज्वाइन ना करें उस ग्रुप को, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है। और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का एक रूल है कि जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे तो आपको अपनी वॉइस सेंड करनी होगी, ठीक है। और वॉइस में आप अपना अस्सलाम से अस्सलाम वालेकुम एंड अपना नाम बताएंगे, ठीक है, बताएंगी। और अगर आपने अभी तक मेरी वो वीडियोस नहीं देखी जिसमें मैंने इंटरव्यू से रिलेटेड टिप्स दी हैं कि आपने इंटरव्यू में किस तरह कैसे बेटर परफॉर्म कर सकते हैं या आपकी ड्रेसिंग सेंस किस तरह होनी चाहिए या इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सो आप वो देख सकते हैं। उनका लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया, ठीक है। सो हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं कि हम लोगों को AFNS में किस तरह इंटरव्यू आप लोगों को देना है और आप किस तरह बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। सो, सबसे पहले आपने आप जैसे ही आपको पता चल जाएगा कि अब आपकी टर्न आनी है, आपको बता दिया जाएगा, इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि इसके बाद आपने रूम में एंटर होना है, ठीक है। वो आपको गाइड कर देंगे कि इसके बाद आपने रूम में एंटर होना है। सो, जैसे ही आप एंटर होने लगेंगे तो आपको जो गेट है वो नॉक करना होगा। जैसे आप डोर नॉक करेंगे फिर आपने डोर को ओपन करना है और फिर परमिशन लेनी है कि may I come in sir या may I come in ma'am, okay. फिर आपको डोर क्लोज़ करना होगा और डोर को क्लोज़ मस्ट करना है आपने, ऐसे ना हो तो आपने डोर खोला और आप परमिशन लेके अंदर चली गई, सो ये मत कीजिएगा। सबसे पहले आपने डोर को क्लोज़ करना है और आराम से क्लोज़ कीजिएगा, इतना ज़ोर से ना क्लोज़ कीजिएगा कि उसकी ठक से आवाज़ आ जाए, ठीक है। मैनर्स आपको वहाँ बहुत ज़रूरी है, मैनर्स आपके जज किए जाएंगे आप किस तरह के हो। सो एक और क्वेश्चन, एक और मैं आपको बात बता दूँ कि आपने AFNS के टेस्ट में, इनिशियल टेस्ट में आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होता है, ठीक है। सो आपने उसको, आपने जो उधर क्वेश्चंस के आंसर्स दिए थे आपने सोच समझ के दिए होंगे जो कि आपकी पर्सनैलिटी में होंगे। सो वो आपकी पर्सनैलिटी को देखेंगे और वो जो आपने पर्सनैलिटी का जो पेपर था जो सॉल्व किया था वो उनके सामने होगा। उनके सामने एक लाइक आपकी पर्सनैलिटी पहले से ही बनी होगी कि आप किस तरह के हो, ठीक है। सो वो देखेंगे, उसका मकसद ही यही था पर्सनैलिटी टेस्ट का कि आप किस तरह के हैं, हमें आपको सिलेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, आपने जो वहाँ क्वेश्चंस के आंसर सेलेक्ट किए थे क्या वो आप में हैं कि नहीं हैं, ठीक है।
सो आपने इसको चीज़ को माइंड में रखना है और फिर आपने डोर को क्लोज़ कर दिया, फिर से अस्सलाम वालेकुम, लाउड एंड क्लियर, ठीक है। आपने इतना ऊंचा बोलना है कि आप, आपको उनको जो इंटरव्यूअर हैं उनको आवाज़ जाए, ठीक है। सो आपने अस्सलाम वालेकुम कहना है लाउड एंड क्लियर। फिर आपने चेयर पर नहीं बैठना जब तक वो ये ना कहें कि सिट डाउन, ठीक है, तब तक आपने नहीं बैठना। और ये ना हो कि आप खड़ी हों और आप कभी लेफ़्ट साइड पे मूव कर रही हो, कभी राइट साइड पे मूव कर रही हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जब खड़ी हैं तो बिल्कुल सीधा खड़ी हों, ताकि आपकी जो पर्सनैलिटी है या जिस तरह के आप, जिस तरह से आप खड़ी हैं उससे ये ना लगे कि आप कंफ्यूज्ड हैं, ठीक है। सो आपने बिल्कुल स्ट्रेट खड़ा होना है जब तक वो ये नहीं कहते कि आप बैठ जाएं, बिल्कुल रोबोट की तरह भी नहीं खड़े होना, बिल्कुल जब तक वो ये ना कह दें कि आप बैठ जाएं, सो आपने बैठना नहीं है। जब वो कह दें कि सिट डाउन तो आपने बैठना है। और मैं आपको बताती हूँ आपने किस तरीके से बैठना। आपने चेयर की लेफ़्ट साइड से बैठना है, ठीक है। इस पिक्चर में आप राइट साइड पे देखें, राइट साइड वाली पिक्चर पे मैंने क्रॉस लगाया, इसलिए लगाया हुआ है क्योंकि इस तरह के आपने नहीं बैठना, पीछे बिल्कुल टेक लगा के, यानी रिलैक्स होके बिल्कुल नहीं बैठना। रिलैक्स होके बैठना है लेकिन इस तरह टेक लगा के ये मैनर्स में नहीं आता। और आपने अपने जो हाथ हैं वो बिल्कुल सीधे रखने हैं, जिस तरह के आप सेकंड पिक्चर में देख सकती हैं लेफ़्ट साइड पर आपने बिल्कुल इस तरह बैठना है स्ट्रेट, आपके पीछे से जो बैक हो वो बिल्कुल स्ट्रेट हो, ये नहीं कि आप पीछे हम बिल्कुल चेयर के साथ टेक लगा के बैठी हूँ, बिल्कुल स्ट्रेट हो। और आपके सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, जब आप बैठ जाएं तो फिर आपने कहना है थैंक यू सर, ठीक है। और उसके बाद आपने आई कंटेक्ट मेन मेंटेन रखना है, इंटरव्यूअर के साथ आपका आई कंटेक्ट मस्ट होना चाहिए, ठीक है। आई कंटेक्ट होगा सो वो आप कंफ्यूज भी नहीं होंगी। और अगर आप कंफ्यूज हैं और बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना कि पता नहीं इतने ज़्यादा मेल हैं या फीमेल हैं, या जितने भी आपका इंटरव्यू वाला स्टाफ जो इंटरव्यू ले रहा हो, चाहे वो जितने भी हो, चाहे एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, सो आपने पैनिक नहीं होना, ठीक है। इंटरव्यू बिल्कुल नॉर्म, वो भी तो इंसान है हमारी तरह, ठीक है। सो इनको अपने ज़हन पर सवार कर लेंगी तो आप ऑब्वियसली कंफ्यूज होंगे। आप जस्ट जिस तरह नॉर्मल आप किसी से भी मिलते हैं, अपने फ्रेंड से मिलते हैं, न्यू फ्रेंड जब न्यू यूनिवर्सिटी जाते हैं जिस तरह फ्रेंड से मिलते हैं, जिस तरह आप अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं, बिल्कुल इसी तरह आपने उनसे भी बात करनी है, ठीक है। और पॉजिटिव रहना है, बिल्कुल पॉजिटिव रहना है, बी कॉन्फिडेंट। और सबसे बड़ी बात जो कि इंटरव्यू इंटरव्यूअर चेक करता है आपने, वो आपका कॉन्फिडेंट होता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हो। और आप एक बात याद रखें कि जो आपने फॉर्म फिल किया था इनिशियल टेस्ट के बाद, एक फॉर्म मिलता है, और वो जब आपने जो फिल किया था उसमें जो कुछ भी आपने लिखा था वो आपका देखा जाएगा, ठीक है। वो उनके सामने होगा और वो देखेंगे कि आप क्वेश्चंस के आंसर्स क्या जो आपने उसमें लिखे थे उसके मुताबिक दे रही हैं कि नहीं दे रही। सो वो फॉर्म शायद अगर आपने फ़ोटो कॉपी करवाई होगी तो वो आपके पास होगा, या आपने उसकी फ़ोटोज़ ली होंगी तो वो आपके पास होगा। सो आपने उसको लाजमी देखना है, उसको लाजमी पढ़ना है कि आपने उसमें क्या लिखा था, ठीक है। और डोंट गेट कंफ्यूज्ड, कंफ्यूज तो बिल्कुल भी नहीं होना। अगर वो कोई क्वेश्चन आपसे पूछते हैं और अगर आपको नहीं आता, so just say sorry sir, I don't know about it, ठीक है। सो सिंपल से सॉरी अगर आपको नहीं आता, और अगर आता है और उस वक्त भूल गया है तो तब भी आप सॉरी बोल दें, ठीक है। और हैव अ कॉन्फिडेंट स्माइल, सबसे ज़्यादा अच्छी बात जो कि आपकी पर्सनालिटी में सबसे ज़्यादा अच्छी लगेगी उनको और जो कि आपके कॉन्फिडेंट होने का सबूत देगी कि आप कंफ्यूज नहीं हैं, आप पैनिक नहीं हैं, अगर आपके चेहरे पर स्माइल होगी। इस आ, इधर देखें आप इस पिक्चर में, सो जो हमारे पास लेफ़्ट साइड पर पिक्चर है, ये बिल्कुल स्ट्रेट बैठे हैं, बैठी हैं मैनर्स के साथ, ठीक है, और इनके चेहरे पर स्माइल भी देखें। सो पर्सनालिटी में सबसे अच्छी बात हैव अ कॉन्फिडेंट स्माइल, आपके चेहरे पर स्माइल होनी चाहिए जो कि आपकी पॉजिटिविटी शो करेगी कि आप कंफ्यूज नहीं हैं, आप पैनिक नहीं हैं। सो यही मैं आपको कहूँगी और यही एडवाइस करूँगी कि इस इंटरव्यू को सर पे सवार ना करें। इंटरव्यू है, जस्ट इंट्रोडक्शन लेंगे आपसे। और हाँ, अगर आपने इंट्रोडक्शन आपको नहीं देना आता या आप सोचती हैं कि मैं कैसे दूँ, सो उस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई और वो मैंने प्लेलिस्ट में ऐड की हुई है, वो आप देख सकती हैं कि आपको इंट्रोडक्शन किस तरह करवाना है, ठीक है। सो ये इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ टिप्स थी जो कि आपको देना लाजमी थी और आई होप कि आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल होंगी। सो पैनिक नहीं होना, बार बार ये कह रही हूँ, घबराना नहीं है और कॉन्फिडेंट स्माइल रखनी है और कॉन्फिडेंट रहना भी है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।